एक है, ऐसा कौन सा जीव है जिसके पेट में दांत होते हैं? आपका ऑप्शन है एक जोंक, दो बिच्छू, तीन केकड़ा, चार ऑक्टोपस। सही जवाब है ऑप्शन तीन केकड़ा। सवाल नंबर दो है, कौन से समुद्र में एक भी मछली नहीं है? आपका ऑप्शन है एक हिंद महासागर, दो मृत सागर, तीन भूमध्य सागर, चार लाल सागर। सही जवाब है ऑप्शन दो मृत सागर। इस सागर का नाम मृत सागर ही इसीलिए है क्योंकि इसमें जीवन ना के बराबर है। मृत सागर के पानी में नमक की मात्रा इतनी ज्यादा है कि इसमें कोई भी व्यक्ति नहीं डूबता है। इसका पानी बाकी समुद्रों के मुताबिक काफी खारा है। सवाल नंबर तीन है, ऐसा कौन सा देश है जो आज तक गुलाम नहीं बना? आपका ऑप्शन है एक जापान, दो अमेरिका, तीन रूस, चार नेपाल। सही जवाब है ऑप्शन चार नेपाल। नेपाल के आज तक किसी देश का गुलाम नहीं होने के कारण नेपाल की भौगोलिक स्थिति, कमजोर अर्थव्यवस्था, आबादी का असमान दशा जैसी चीजें हैं। इन्हीं वजहों से कभी ब्रिटिश हुकूमत ने भी नेपाल की ओर खासी दिलचस्पी नहीं दिखाई। पहाड़ों और कंदराओं वाले ऐसे देश जहां से कुछ अर्जित हो पाने की उम्मीद नहीं थी, उसे भला कौन गुलाम बनाना चाहता। सवाल नंबर चार है, दुनिया के सबसे ज्यादा शाकाहारी लोग किस देश में रहते हैं? आपका ऑप्शन है एक जर्मनी, दो ताइवान, तीन भारत, चार इजराइल। सही जवाब है ऑप्शन तीन भारत। सवाल नंबर पांच है, निम्नलिखित में से भारत का सर्वोच्च सम्मान कौन सा है? आपका ऑप्शन है एक पद्म भूषण, दो शौर्य चक्र, तीन भारत रत्न, चार परमवीर चक्र। सही जवाब है ऑप्शन तीन भारत रत्न। सवाल नंबर छह है, फांसी की सजा कौन माफ कर सकता है? आपका ऑप्शन है एक प्रधानमंत्री, दो मुख्यमंत्री, तीन विदेश मंत्री, चार राष्ट्रपति। सही जवाब है ऑप्शन चार राष्ट्रपति। फांसी को माफ करने का अधिकार राष्ट्रपति और राज्यपाल के पास होता है। राष्ट्रपति अपनी यह शक्ति का उपयोग अनुच्छेद बहत्तर और राज्यपाल अनुच्छेद एक सौ इकसठ के द्वारा करता है। सवाल नंबर सात है, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट जारी करता है? आपका ऑप्शन है एक न्यू डेवलपमेंट बैंक, दो संयुक्त राष्ट्र, तीन विश्व बैंक, चार राष्ट्र के राष्ट्रमंडल।
सही जवाब है ऑप्शन दो, संयुक्त राष्ट्र। सवाल नंबर आठ है, भारत का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? आपका ऑप्शन है एक, बैंक ऑफ बड़ौदा दो, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया तीन, पंजाब नेशनल बैंक चार, यूनियन बैंक। सही जवाब है ऑप्शन दो, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। सवाल नंबर नौ है, गरीबों का बादाम किसको कहा जाता है? आपका ऑप्शन है एक, चना दो, मूंग की दाल तीन, सोयाबीन चार, मूंगफली। सही जवाब है ऑप्शन चार, मूंगफली। सवाल नंबर दस है, नाइट्रोजन का रासायनिक सूत्र क्या है? आपका ऑप्शन है एक, ओ टू दो, ओ थ्री तीन, एन टू चार, एच टू। सही जवाब है ऑप्शन तीन, एन टू। सवाल नंबर ग्यारह है, किस भारतीय ने सबसे पहले नोबेल प्राइज जीता था? आपका ऑप्शन है एक, पंडित जवाहरलाल नेहरू दो, रविंद्रनाथ टैगोर तीन, महात्मा गांधी चार, स्वामी विवेकानंद। सही जवाब है ऑप्शन दो, रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर भारतीय मूल के पहले व्यक्ति थे, पहले एशियाई और पहले गैर यूरोपीय जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था। उन्हें उन्नीस सौ तेरह में साहित्य के लिए पुरस्कार मिला। सवाल नंबर बारह है, ससुराल को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? आपका ऑप्शन है एक, वाइफ हाउस दो, ब्रदर इन लॉ हाउस तीन, इन लॉस हाउस चार, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन तीन, इन लॉस हाउस। सवाल नंबर तेरह है, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? आपका ऑप्शन है एक, विटामिन सी दो, विटामिन ए तीन, विटामिन डी चार, विटामिन के। सही जवाब है ऑप्शन दो, विटामिन ए। विटामिन ए की कमी से आंखों में रतौंधी यानी रात में दिखाई देने में मुश्किल, आंख के सफेद हिस्से में धब्बे तथा कॉर्निया सूखना शुरू हो जाता है। इसके बाद कॉर्निया में घाव हो जाते हैं और यह अपारदर्शी हो जाता है। सवाल नंबर चौदह है, रावण का ससुराल कहाँ था? आपका ऑप्शन है एक, श्रीलंका में दो, झांसी तीन, जोधपुर चार, नोएडा।
सही जवाब है ऑप्शन तीन, जोधपुर। मंडोर जोधपुर से 9 किलोमीटर उत्तर में स्थित एक शहर है जिसे मंदोदरी, जो कि रावण की पत्नी थी, उनका मूल स्थान माना जाता है। मान्यता है कि रावण की ससुराल यही है। रावण की पत्नी महारानी मंदोदरी जोधपुर के मंडोर के राजा की पुत्री थी। ऐसा कहा जाता है कि लंका से रावण बारात लेकर जोधपुर के मंडोर आए थे। कुछ स्थानीय ब्राह्मणों के बीच रावण को दामाद के रूप में माना जाता है और यहाँ उसे समर्पित एक मंदिर है। सवाल नंबर पंद्रह है, महाभारत किसने लिखा था? आपका ऑप्शन है एक वाल्मीकि, दो आर्यभट्ट, तीन वेदव्यास, चार कालिदास। सही जवाब है ऑप्शन तीन वेदव्यास। सवाल नंबर सोलह है, किस देश के लोग सांप खाते हैं? आपका ऑप्शन है एक अमेरिका, दो ब्राजील, तीन नेपाल, चार वियतनाम। सही जवाब कमेंट करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।